क्या चीनी नेता शी जिनपिंग गुप्त रूप से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को नष्ट करना चाहते हैं? हो सकता है कि यह उतना दूर न हो जितना आप सोचते हैं। बिना सेंसर किए चीन में आपका स्वागत है, मैं क्रिस चैपल हूँ। चीनी नेता शी जिनपिंग पर उनके राजनीतिक प्रतिद्वंद्वियों, पूर्व नेता Jiang Zemin के गुट द्वारा एक और हमला किया गया है। और जियांग गुट इस बात से भयभीत है कि शी उन्हें और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को हमेशा के लिए नीचा दिखाने जा रहे हैं। आप जानते हैं उसका क्या अर्थ है। ये सभी के पसंदीदा कम्युनिस्ट सोप ओपेरा सामान्य शत्रुता के एक और एपिसोड का समय है। पहले सामान्य शत्रुता पर शी जिनपिंग पूर्व चीनी नेता Jiang Zemin के साथ जीवन या मृत्यु के संघर्ष में बंद है। जियांग और उसके गुट ने लोहे की मुट्ठी से चीन पर शासन किया, लेकिन शी उनकी पकड़ तोड़ रहे हैं और उनकी जीत जल्द ही हो सकती है। कम्युनिस्ट पार्टी की एक बड़ी बैठक में शी जीवन भर के लिए नेता बन सकते हैं, लेकिन क्या बहुत देर होने से पहले जियांग और उसके साथी शी जिनपिंग को रोक देंगे? उनके लिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के भीतर एक चौतरफा युद्ध चल रहा है। जियांग गुट के सदस्यों ने शी के खिलाफ तख्तापलट की कोशिश की। उन लोगों में से एक बो शिलाई है। वह वही था जो Jiang Zemin कम्युनिस्ट पार्टी पर शासन करना चाहता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और अब वो जेल में है। जीवन के लिए बो शिलाई को याद करो। कुछ देर में फिर वही नाम आएगा। इस बीच शी जिनपिंग सत्ता बटोर रहे हैं। उन्होंने भ्रष्टाचार विरोधी अभियान की आड़ में 40 लाख से अधिक कम्युनिस्ट पार्टी के अधिकारियों को शुद्ध किया है। उनमें से कई जियांग से जुड़े हुए हैं। ज़ाहिर तौर पर इसने शी को बहुत दुश्मन बना दिया। खैर, बहुत अधिक दुश्मन। और इससे कई लोगों को आश्चर्य होता है कि क्या शी वास्तव में खुद को सीसीपी का निर्विवाद नेता बना सकते हैं, या यदि उनके दुश्मन पहले उन्हें बाहर निकालेंगे। शी जिनपिंग कितने भयानक हैं, इसके बारे में सब कुछ है। यह यहाँ तक दावा करता है कि शी चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को ही नष्ट कर सकते हैं। यह कम्युनिस्ट पार्टी समर्थित वेबसाइट पर कैसे प्रकाशित हुआ? शी जिनपिंग का वह वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन शीर्षक वाला यह लेख लोगों के होश उड़ा रहा है। जैसा कि आपने अनुमान लगाया होगा, यह वस्तुनिष्ठ नहीं है। यह शी जिनपिंग का 42,000 कैरेक्टर लंबा टेकडाउन है और इसके चारों तरफ़ जियांग गुट के उंगलियों के निशान हैं। चीन की राजनीतिक जोखिम सलाहकार सिनो इनसाइडर के अनुसार शी को दमनकारी, प्रतिगामी और एक संभावित पाखंडी के रूप में दर्शाया गया है, जो सत्ता में बने रहने पर सीसीपी शासन के पतन की शुरुआत करेगा। हाँ, शी वास्तव में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को नष्ट करना चाह सकते हैं, यह बेतुका लग सकता है, लेकिन मैं थोड़ा और समझाऊँगा। लेकिन लेख मूल रूप से हर नकारात्मक बात है जो आपने शी के बारे में सुनी है। एक अत्याचारी तानाशाह, घोर मानवाधिकारों का हनन करने वाला, सत्ता का भूखा और खतरनाक, शी की आलोचना करने के लिए लेख पीछे की ओर झुक जाता है, इतना कि वह खुद का खंडन करने लगता है। शी एक रणनीतिक मास्टरमाइंड है, लेकिन फिर लेख में उन्हें कम आत्मविश्वास वाला, अक्षम देश का बदमाश भी बताया गया है। ध्यान रखें, यह कम्युनिस्ट पार्टी समर्थित वेबसाइट पर है। लेकिन अगर शी एक बेवकूफ देश के बेवकूफ हैं, तो लेख में Jiang Zemin को करिश्माई बताया गया है। हाँ, मुझे लगता है मुझे पता है कि यह कौन लिख रहा था। यह सिर्फ जियांग नहीं है। यह लेख के अनुसार बहुत अच्छा है। यह बो शिलाई की भी प्रशंसा करता है। उसे पहले से याद है, वह एक जियांग लड़का था जिसने शी जिनपिंग को उखाड़ फेंकने की कोशिश की थी। जिनपिंग हाल ही में सामान्य समृद्धि के बारे में बहुत कुछ बोल रहे हैं। वैसे इस लेख में दावा किया गया है कि ये केवल बो शिलाई के सामान्य समृद्धि के बारह लेखों की एक प्रति है। बो को सक्षम, जानकार, व्यावहारिक, पश्चिमी समाज और खुलेपन को स्वीकार करने और बुद्धिजीवियों के साथ अच्छे संबंध रखने वाले के रूप में दर्शाया गया है। हाँ, वह यहाँ है, श्रीमान पश्चिमी समाज और खुलेपन को स्वीकार कर रहे हैं। अब बो शिलाई वास्तव में चीनी शासन के वाणिज्य मंत्री हुआ करते थे, लेकिन इसमें समस्याएँ हैं। हर बार जब उन्होंने विदेश यात्रा की तो उन पर मानवता के खिलाफ अपराधों के लिए मुकदमा चलाया जा रहा था। ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्होंने फालुनगोंग अभ्यासियों को उनके अंगों के लिए मारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। पूर्व प्रधानमंत्री वेन जियाबाओ ने बो को कम्युनिस्ट पार्टी का अगला नेता बनाने के लिए जियांग के दबाव का विरोध किया क्योंकि उन्हें इसके लिए सभी खराब अंतर्राष्ट्रीय प्रेस मिल रहे थे। हम जानते हैं कि इस लीक हुए दूतावास के केबल से वेन ने सफलतापूर्वक तर्क दिया कि बो के महत्वपूर्ण नकारात्मक अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन ने उन्हें एक उच्च अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चीन का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक अनुपयुक्त उम्मीदवार बना दिया। इसलिए एक उच्च पद प्राप्त करने के बजाय बो को एक महत्वहीन शहर के पार्टी सचिव के पद से हटा दिया गया। यदि एक नरसंहार शासन का संबंध है तो आप बहुत अधिक नरसंहार कर रहे हैं, यह कुछ कहता है। लेकिन शी जिनपिंग का उद्देश्य मूल्यांकन लेख इसे संभालता है। यह कहता है, यदि Jiang Zemin फालुनगोंग की घृणा को आकर्षित करता है तो शी सभी वर्गों के आक्रोश को प्रकट करते हैं। दूसरे शब्दों में, कुछ लोग Jiang Zemin से नफरत कर सकते हैं, लेकिन हर कोई शी जिनपिंग से नफरत करता है। शी जिनपिंग ने पार्टी में लगभग सभी को चोट पहुंचाई है।
वह अंततः सभी को नाराज कर देगा। लोग शय विरोधी, सीसीपी विरोधी रणनीति नहीं अपनाएँगे। जियांग गुट यही चाहता है लोग शी जिनपिंग पर ध्यान केंद्रित करें, न कि कम्युनिस्ट पार्टी पर। कम्युनिस्ट पार्टी ने अनेक पाश्चात्य कुलीनों को धनी बना दिया है। वे वास्तव में इससे संबंध नहीं तोड़ना चाहते। लेकिन कम्युनिस्ट पार्टी इतनी भ्रष्ट, इतनी आक्रामक और इतनी नरसंहारवादी है कि पश्चिमी कंपनियों और राजनेताओं के लिए चीन के साथ काम करने को सही ठहराना राजनीतिक रूप से कठिन होता जा रहा है। लेकिन अगर लोगों को आश्वस्त किया जा सकता है कि शी जिनपिंग ही समस्या है, न कि कम्युनिस्ट पार्टी, तब हम उसे बेदखल कर सकते हैं और हमेशा की तरह व्यवसाय में वापस आ सकते हैं। जियांग गुट शी जिनपिंग के नेतृत्व में खुद को बर्बाद चीन के उद्धारकर्ता के रूप में पेश कर रहा है। लेख डार्क एंड चाइना द्वारा लिखा गया था। मुझे यहाँ कुछ बाइबल के भाव मिल रहे हैं। आधिकारिक तौर पर नास्तिक चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के लिए विडंबना, क्योंकि जैसा कि कहते हैं, जियांग गुट इस बात से बहुत चिंतित है कि शी इन सभी वर्षों में गुप्त रूप से पार्टी को विघटित करने और उन्हें बस के नीचे फेंकने के लिए नींव रख रहे हैं। अब यह आपको पागल लग सकता है। शी जिनपिंग चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रमुख के रूप में सत्ता हासिल कर रहे हैं और अपनी स्थिति को मजबूत कर रहे हैं। लेकिन यह लेख स्पष्ट करता है कि जियांग गुट चिंतित है कि यह पार्टी को खत्म करने की एक प्रस्तावना हो सकती है। इसमें कहा गया है कि शी जिनपिंग सीसीपी की सत्तारूढ़ नींव परत दर परत मिटा रहे हैं, सटीक रूप से शासन के सभी महत्वपूर्ण अंगों पर हमला। लगभग सर्जिकल तरीके से इस अधिनायकवादी सरकार को लगातार खत्म करना और पार्टी के भागने के मार्ग को काट दिया। तो इसका क्या मतलब है कि शी शासन के महत्वपूर्ण अंगों पर हमला कर रहे हैं? पार्टी के भागने का रास्ता काटना। खैर, याद रखें, यह जियांग गुट ने लिखा था। जियांग ने 610 कार्यालय के माध्यम से सत्ता पर एक लोहे की पकड़ बनाए रखी। अनिवार्य रूप से जियांग का अपना निजी गेस्टापो जो केवल उसे या उसके लोगों को जवाब देता था, यह फालुन गोंग अभ्यासियों के नरसंहार के पीछे प्रेरक शक्ति थी। 610 कार्यालय जियांग गुट का महत्वपूर्ण अंग है और शी ने इसे खत्म करने में वर्षों बिताए हैं। हाल ही में इसके एक शीर्ष नेता को गिरफ्तार किया है। शी द्वारा उनके भागने के मार्ग को काटने से लेख का यही अर्थ है। यही कारण है कि का कहना है। शी का सत्ता का लगातार संचय और पार्टी प्रणाली में बदलाव वास्तव में उनके लिए जियांग गुट पर सीसीपी की बुराइयों को दोष देने और पार्टी को खत्म करने का मार्ग प्रशस्त कर सकता है। इसलिए व्यक्तिगत शक्ति जमा करके शी वास्तव में पार्टी को अप्रासंगिक बना रहे हैं। जियांग गुट द्वारा स्पष्ट रूप से लिखा गया ये लेख गुट के सबसे बड़े डर को बताता है। बहुत से लोग शुरू से अंत तक सोच रहे हैं कि क्या शी की सत्तावादी उपस्थिति के तहत कुछ लोकतांत्रिक इरादे हैं, जितना अधिक लोग उसे देखते हैं, उतना ही वे सोचते हैं कि यह वही है जो शासन को नष्ट कर रहा है। शी जिनपिंग पार्टी को खत्म कर रहे हैं और चीन को लोकतंत्र में बदल रहे हैं। अब यह सामान्य शत्रुता का सबसे बड़ा मोड़ होगा, लेकिन मैं अपनी सांस नहीं रोकूंगा और हम आपके सहयोग के बिना यह शो नहीं कर सकते थे। इसलिए योगदान देने वाले प्रशंसकों का धन्यवाद। मैं अपने कुछ एपिसोड के अंत में उनके सवालों का जवाब देता हूं। आज का प्रश्न हमारे अनन्य स्थानीय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चाय पीने वाले से आता है। क्या आपके पास चीनी सिनेमा की पसंदीदा रोम कॉम फ़िल्म है? ओह, यह एक आसान चाय पीने वाला शाओलिन सॉकर है। यह वही आदमी है जिसने बाद में कुंग फू हसल बनाया। इसमें कॉमेडी, रोमांस और कुंग फू है। यह एक धोखेबाज सॉकर खिलाड़ी के बारे में है जो धोए गए कुंग फू मास्टर्स के साथ मिलकर अपने अद्वितीय कौशल का उपयोग करके सबसे बड़ी सॉकर टीम बनने के लिए है। मैं इसकी पुरजोर सलाह देता हूं और आपके समर्थन के लिए धन्यवाद चाय पीने वाला और देखने के लिए धन्यवाद। यदि आप चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का पर्दाफाश जारी रखने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो स्थानीय लोगों पर हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चीन को बिना सेंसर किए समर्थन करें। इसमें शामिल होना मुफ़्त है, लेकिन अगर आप भुगतान करने वाले समर्थक बन जाते हैं तो आपको विशेष सामग्री तक पहुँच प्राप्त होगी, जिसमें मुझे शो में आपके प्रश्न का उत्तर देने का मौका भी शामिल है। एक बार फिर मैं क्रिस चैपल हूँ, अगली बार मिलते हैं।